Students let's start with class eleventh का हम लोग Sets चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि सेकेंड एक्सरसाइज है इंट्रोडक्शन पार्ट ठीक है? फर्स्ट एक्सरसाइज तो मैंने आपको बता दी थी, अब सेकंड एक्सरसाइज हम लोग इंट्रोडक्शन पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हम ना टाइप्स ऑफ Sets के बारे में पढ़ेंगे, बहुत सारे Sets होते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, वो हम पढ़ेंगे। जैसे है एम्प्टी सेट, फर्स्ट आता है empty set. A set which does not contain any element is called empty set और null set और void set. तो हम समझते हैं कि empty set को हम लोग नल सेट भी बोल सकते हैं या फिर वॉइड सेट भी बोल सकते हैं। एम्प्टी वर्ड से ही पता चल रहा है खाली, ठीक है, मतलब जिस सेट में कोई भी एलिमेंट ना हो, ठीक है। तो इसको सबसे पहले डिनोट कैसे किया जाता है, मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊँगी ना तो और अच्छे से समझ में आएगा। तो ये देखिए, ए को इसको डिनोट किया जाता है, ए सेट है जो कि या तो फाई के साइन से या फिर उसको ऐसे खाली ब्रेसेस बनाए जाते हैं, बीच में कोई एलिमेंट नहीं लिखा जाता है, दोनों साइड ब्रेसेस बना के इसको ऐसे ब्लैंक दिखाया जाता है। तो इसे बोलते हैं हम एम्प्टी सेट या नल सेट या फिर वॉइड सेट, ठीक है। जैसे एक है, ये ए है वन टू थ्री फोर और अपन ने एक सेट बनाया x such that x is greater than four। अपन को इसमें से कोई एलिमेंट सेलेक्ट करने हैं जो कि फोर से बड़े हैं, तो इसमें हमारे पास एलिमेंट है ही नहीं जो फोर से बड़े हैं, तो हम लोग यहाँ पे ये जो बी सेट है, इस बी सेट को बोल सकते हैं इट्स अ फाई, यानी ये नल सेट है या फिर ये एम्प्टी सेट है, इसमें कोई एलिमेंट हो ही नहीं सकता बिकॉज यहाँ पे हमको जो नंबर दे रखे हैं वो है एलिमेंट्स जो दे रखे हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है। लेकिन यहाँ हमको जो कंडीशन दे रखी है वो अबव फोर वाले हमको सेलेक्ट करने हैं, लेकिन अबव फोर वाले तो यहाँ पे नंबर्स है ही नहीं, तो इट मीन्स जो बी सेट है वो हमारा क्या हो जाएगा, एम्प्टी सेट, ठीक है। अब जैसे ये देखो एक और सेट मैंने एक, एक और एग्जाम्पल दे रखा है, एक सेट है x such that one x should be less than one, uh, sorry, x should be greater than one and less than two, fine. हमें एक ऐसा सेट, ऐसे नंबर्स निकालने हैं कि जिसमें x जो निकालना है वो वन से तो बड़ा हो लेकिन टू से छोटा हो, और साथ में एक और कंडीशन दे रखी है कि x क्या है, नेचुरल नंबर है, यानी वन से बड़े अपने क्या नंबर हो सकते हैं इसके बीच में, one point one, one point two, one point three, one point up to one point nine तक यही नंबर हो सकते हैं इसके बीच में, ठीक है। लेकिन उसने ये बोल दिया कि x जो आप सेलेक्ट करोगे वो नेचुरल नंबर है, तो वन पॉइंट वन और ये वन पॉइंट टू ये सब तो नेचुरल नंबर होते ही नहीं है, तो इसका मतलब इसके बीच में वन और टू के बीच में कोई नेचुरल नंबर है ही नहीं, तो ये एक नल सेट है या एक वॉइड सेट है, ठीक है। आप लिखोगे x is equals to null set या, या आप खाली ऐसे ब्रेसेस बना दो वॉइड सेट, ठीक है, एम्प्टी सेट है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा कोई भी नंबर नहीं हो सकता जो वन और टू के बीच में हो और वो नेचुरल नंबर हो, ठीक है। अब जैसे एक और दे रखा है x x such that x square is equals to four, हमें ऐसा कोई x की वैल्यू निकालनी जो फोर आई होती है, minus one, minus two and plus two, ठीक है, ऐसे दो नंबर होते हैं जिसकी वैल्यू फोर होती है। लेकिन यहाँ पे क्या बोल दिया उसने आगे, x is odd, fine, उसने एक और कंडीशन क्या लगा दी, ऑड, तो x तो ऑड होता ही नहीं है, सिर्फ एक ही नंबर होता है जैसे माइनस टू और टू, इन दोनों का ही जो स्क्वायरिंग होती है वो फोर होती है, इसका मतलब ये दोनों तो इवन नंबर हैं, तो x ऑड होना चाहिए, ऐसा तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता। तो ये जो अपना बी सेट है वो नल सेट है, यानी वो एम्प्टी सेट है या फिर वो वॉइड सेट है, ठीक है। तो आपको समझ में आया एम्प्टी सेट का मतलब वो सेट जिसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होता है या वो बिल्कुल ही खाली होता है, ब्लैंक होता है सेट, क्योंकि उसके अंदर कोई भी एलिमेंट एग्जिस्ट नहीं करता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग मूव ऑन करते हैं फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट। क्या बोल रहा है वो फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट? फाइनाइट सेट वो सेट होते हैं जिसमें हमारे पास अंदर जो एलिमेंट्स होते हैं दे आर काउंटेबल, यानी वो कुछ लिमिट पे जाकर खत्म होंगे, मतलब there is some count on that कि हम उन्हें काउंट कर सकते हैं, दे आर फाइनाइट नंबर्स। ठीक है, लेकिन इनफाइनाइट वो सेट होते हैं जो कि they goes on till infinity, वो खत्म ही नहीं हो रहे हैं वो sets, they are called infinite set. देखो एक बार पढ़ के बताती हूँ मैं। A set which is empty और consist of a definite number. ध्यान रखना एम्प्टी सेट भी फाइनाइट सेट ही होता है। ठीक है, ये चीज बहुत लोगों को क्वेश्चन में वन मार्क्स में पूछ सकते हैं, या फिर ये बहुत बच्चे गलती करते हैं कि एम्प्टी सेट फाइनाइट सेट कैसे हो सकता है। Yes, empty set is also a finite set. तो a set which is empty और consist of a finite definite number of elements is called finite set. किस जिस सेट में डेफिनेट नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं, मतलब जो काउंटेबल होते हैं और हमारे पास एक डेफिनेट एलिमेंट्स की लिस्ट है कि हाँ यही इसको बिलोंग करते हैं, तो they are called finite set. Otherwise वो जो सेट हो गए, दूसरे सेट्स जो होते हैं जिसमें दे गोज टिल इन्फिनिटी और उनकी जो एलिमेंट्स है वो खत्म ही नहीं होते हैं, तो they are called infinite set. अब मैं कुछ एग्जाम्पल से आपको यहाँ पे समझाती हूँ। देखिए ए टू ए मैंने लिख रखा वन टू थ्री, ठीक है, खत्म हो गया ये सेट यहाँ पे मेरा, तो ये क्या होगा, फाइनाइट सेट। फाइन। अब जैसे ये है x such that x is an even number. अब एक्स जो है वो क्या होना चाहिए ना, इवन नेचुरल नंबर होना चाहिए। इवन नेचुरल नंबर यानी two four six eight ten ऐसे चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, चलता है टिल इन्फिनिटी तक जाएगा ये सारे इवन नंबर्स। तो ये जो सेट है ये कहलाता है इनफाइनाइट सेट। इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम, इसमें लिखेंगे टू फोर सिक्स एट, फिर करके आप dash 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 ऐसे करके आप इसको डिनोट करोगे। ठीक है, तो इनफाइनाइट सेट मतलब जिसमें जो कंटिन्यूशन में चलता ही जा रहा है, यहाँ पे और कोई कंडीशन है नहीं कि दस से छोटा ही होना चाहिए या बीस से छोटा ही होना चाहिए या यहीं तक ही होना चाहिए, ऐसा कोई कंडीशन नहीं दे रखी उसने। तो इसमें ये चलता ही जा रहा है, तो ये कहलाएगा इनफाइनाइट सेट। ठीक है, अब एक एग्जाम्पल मैंने देखा है x such that x is a point on a circle. अब ये क्या बोल गया, एक्स एक पॉइंट है जो कि सर्कल पे पॉइंट है, तो एक सर्कल पे हम कितने पॉइंट्स बना सकते हैं, बहुत सारे पॉइंट्स बना सकते हैं। It can be infinite points, है ना, बहुत सारे पॉइंट्स हम ऐसे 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 करके बना सकते हैं। ठीक है, तो वो है ना इनफाइनाइट सेट हो गया, तो ये डैश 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 करके चला गया इनफाइनाइट तक। फाइन, ये इसका डिनोशन होता है, ये फाइनाइट का डिनोशन कि इसके अंदर कुछ फिक्स एलिमेंट आ गए। ध्यान रखना एम्प्टी सेट भी एक फाइनाइट सेट ही होता है। अब अपन इसको एक और एग्जाम्पल्स लेके समझते हैं। ये एग्जाम्पल सिक्स है, एनसीईआरटी बुक का एग्जाम्पल है ये। ये क्या बोल रहा है, state which of the following are finite और इनफाइनाइट। हमें ये क्वेश्चंस दे रखे हैं, इसमें हमको बताना है कि फाइनाइट है या इनफाइनाइट है।
एक फर्स्ट दे रखा है x such that x belongs to N, सबसे पहले एन नेचुरल नंबर को बिलोंग करता है, ठीक है। एंड आगे एक और कंडीशन दे रखी है x minus one and x minus two is zero, ये दे रखा है। तो सबसे पहले ये हमको कंडीशन जो दे रखी है इससे हम लोग एक्स की वैल्यूज निकाल देते हैं। तो एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू को जीरो, तो x minus one equals to zero और x minus two equals to zero, तो एक्स आ गया मेरा वन और एक्स आ गया टू, यानी मेरा जो सेट बना वो बना वन और टू। क्या ये एन को बिलोंग करते हैं? Yes, they belongs to N. तो सही बात है, वन और टू दोनों ही एन नेचुरल नंबर्स को बिलोंग करते हैं, तो ये मेरा कौन सा सेट हो गया? फाइनाइट सेट, क्योंकि ये दो ही एलिमेंट हैं इसके अंदर, फिक्स्ड हैं एलिमेंट्स, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, x such that x belongs to N, ठीक है, एन नेचुरल नंबर होना चाहिए। X square is equals to four, अब x square is equals to four है तो x square equals to four यानी एक्स इक्वल्स टू टू और x equals to minus two, क्योंकि प्लस माइनस फोर निकलते हैं दोनों में से, प्लस माइनस टू निकलेगा तो एक टू जो होगा प्लस टू वो इसका सेट बनेगा, लेकिन माइनस टू है वो एन नेचुरल नंबर को बिलोंग नहीं करता, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा हमारा। तो हमारा एक ही इसके अंदर एलिमेंट है टू, देन ही इसका मतलब ये क्या सेट है, ये एक फाइनाइट सेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उसमें क्या बोल रखा है, x such that x belongs to N, fine, two x minus one equals to zero, तो हमको ये कंडीशन दे दी two x minus one equals to zero, इससे एक्स की वैल्यू निकाल देते हैं, x is equals to one by two आ गया। क्या ये नेचुरल नंबर्स को बिलोंग करता है? नहीं, ये नेचुरल नंबर को बिलोंग नहीं करता है, इसका मतलब इस सेट में तो कुछ है ही नहीं, तो सेट इज नल सेट या फिर वॉइड सेट या फिर एम्प्टी सेट, आप ये बोलोगे। तो क्या एम्प्टी सेट फाइनाइट सेट होता है? हाँ, एम्प्टी सेट भी फाइनाइट सेट ही होता है। नेक्स्ट देखो, इसमें क्या बोल रखा है, x such that x belongs to natural number and x is prime, prime यानी टू थ्री फाइव सेवन, जो नंबर वो खुद से जिसके फैक्टर्स जो होते हैं वन होता है या फिर वो नंबर इटसेल्फ होता है, वो सारे प्राइम नंबर्स, तो ये इट विल गो ऑन, यहाँ पे कोई कंडीशन भी नहीं रखी वेयर विल इट स्टॉप, तो ये एन नेचुरल नंबर्स तो मतलब सारे ही नंबर हो गए टिल इन्फिनिटी, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, इनफाइनाइट सेट हो गया। नेक्स्ट देखो, x such that x belongs to N, fine, ठीक है, यानी वन से अबव सारे नंबर्स हमको लेने हैं, and x is odd, odd लेने हैं, यानी वन थ्री फाइव सेवन, तो इसका मतलब ये भी चलता ही रहेगा, इनफाइनाइटली तक जाएगा, बिकॉज इसका कोई एंडिंग नहीं है, ये कहाँ पे कहाँ तक ऑड नंबर्स होते हैं ये तो कोई एंड नहीं है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, इनफाइनाइट सेट। तो ये क्वेश्चन था जिसमें हम लोग को बता, बताना था कि वो फाइनाइट सेट है या इनफाइनाइट सेट है। नेक्स्ट हम लोग करते हैं इक्वल सेट्स, ठीक है। एक और चीज आती है इक्वल सेट। इक्वल सेट्स क्या होंगे, दो सेट इक्वल, यानी जब हमारा एक सेट के सारे एलिमेंट्स दूसरे सेट के सारे एलिमेंट्स से इक्वल होंगे तो वो हमारा इक्वल सेट होगा। एक बार इसको पढ़ लेते हैं, फिर एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। Two sets A and B are said to be equal if they are exactly, they have exactly the same elements and we write A is equals to B, otherwise the set are said to be unequal and written by A is not equal to B, ठीक है। अगर सारे के सारे एलिमेंट्स एग्जैक्टली सेम हैं तो ए और बी इक्वल होंगे, और अगर वो नहीं है तो वो कहलाएँगे अनइक्वल, और इसको ऐसे डिनोट किया जाता है। जब अगर इक्वल होंगे तो ऐसे डिनोट किया जाएगा और नॉट इक्वल होंगे तो ऐसे डिनोट किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, मैंने आपको पहले भी फर्स्ट एक्सरसाइज में समझाया था कि इसमें सेट्स में ऑर्डर मैटर नहीं करता है, कोई भी ऑर्डर में आप लिखा हो लेकिन एलिमेंट सारे सेम होने चाहिए। अब जैसे देखो एक एलिमेंट मैंने लिख रखा है ए, ए सेट लिखा हुआ है one two three four, second set लिखा हुआ है थ्री वन फोर टू, तो क्या वन वन है, टू टू है, फोर थ्री भी है और फोर भी, मतलब दोनों में एलिमेंट सेम है, भले मैंने किसी भी ऑर्डर में लिख रखे हैं, उस ऑर्डर को इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है Sets के अंदर, ठीक है। मोस्टली तो ऐसा ही ऑर्डर माना जाता है कि इसको आप अरेंज करके लिखो, बट फिर भी अगर ये ऑर्डर दे रखा है तो भी ये दोनों सेट एलिमेंट सेम होंगे, दे आर इक्वल। तो A is equals to B मैंने लिखा है। अब जैसे एक नेक्स्ट देखो, A be a set of prime number less than six, <clears throat> prime number जो कि सिक्स से लेस हो, सिक्स से लेस वाले प्राइम नंबर हमारे क्या क्या होंगे? वन प्राइम नंबर नहीं होता है, टू प्राइम नंबर होता है, थ्री होता है, फोर नहीं होता है, फाइव होता है, सिक्स तो लेना ही नहीं, लेस देन सिक्स है, तो टू थ्री फाइव ये हो गए मेरे इसके प्राइम नंबर्स जो लेस देन सिक्स हैं। एक सेट बन गया मेरा। नेक्स्ट सेट मैंने बनाया B the set, B be the set of the prime factors of thirty. Thirty के मैंने फैक्टर्स निकाले, थर्टी के फैक्टर्स कितने होते हैं मेरे, यहाँ मैं करके बताती हूँ। थर्टी के फैक्टर्स कितने होते हैं, टू, टू फिफ्टीन से आएगा, फिर वापस जाएगा ये थ्री से, थ्री फाइव ज़ा और फाइव वन ज़ा, तो ये फैक्टर आया टू थ्री फाइव, तो ये मैंने बी के फैक्टर्स लिख दिए टू थ्री फाइव, ठीक है। थर्टी के फैक्टर्स लिख दिए टू थ्री फाइव, तो बी के एलिमेंट, ए के एलिमेंट कितने टू थ्री फाइव, बी के एलिमेंट भी क्या है टू थ्री फाइव, यानी ए और बी इक्वल है। अब इसमें दो पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने होंगे, ये चीज बता रखी है कि all the infinite set can not be described in the roster form, ठीक है। जितने भी हमारे इनफाइनाइट सेट होते हैं, जैसे सेट ऑफ रियल नंबर्स वगैरह हुए, इनको आप ज्यादातर रोस्टर फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट कर सकते, क्योंकि कहाँ से कहाँ तक डैश आप लगाओगे, कितने नंबर्स आप लिखोगे, तो मोस्टली ज्यादातर इनफाइनाइट सेट को हम लोग रोस्टर फॉर्म्स में डिफाइन नहीं कर सकते, लिख नहीं सकते। <clears throat> नेक्स्ट है a set does not change if one or more element of the set are repeated, ठीक है। इसमें क्या बोल रखा है, अगर सेट में हमने नंबर्स रिपीट किए, वैसे मैंने आपको फर्स्ट एक्सरसाइज में समझाया था कि मोस्टली और जनरली हम लोग सेट में नंबर्स रिपीट नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी सेट में नंबर रिपीट कर रखे हैं तो वो सेट से उस सेट का उस एलिमेंट मतलब उस सेट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब वो सेट उस रिपीटेड नंबर वाले के इक्वल ही होगा। जैसे एग्जाम्पल बताती हूँ, एक मैंने ए एलिमेंट सेट लिख रखा है वन टू थ्री, ठीक है। अब एक और सेट है बी जिसमें मैंने दो बार टू लिख रखा है, वन लिख रखा है और दो बार थ्री लिख रखा है, ठीक है। यानी ये एलिमेंट्स और ये एलिमेंट मेरे रिपीट हो रहे हैं, लेकिन ये और ये सेट इक्वल होंगे। ऐसा नहीं है इसमें तीन एलिमेंट्स और यहाँ फाइव एलिमेंट्स हैं तो ये दोनों इक्वल नहीं होंगे, ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये रिपीट हो रहे हैं तो रिपीट होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये दोनों सेट ही इक्वल होंगे। तो हम लोग मोस्टली इसीलिए बोलते हैं जनरली कि आपको रिपीट नहीं करने चाहिए क्योंकि वो सेट इक्वल ही होता है, रिपीट करने से कोई कहीं कहीं कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब इसको हम लोग एग्जाम्पल्स लेके चलते हैं, इसके क्या एग्जाम्पल्स हैं। एग्जाम्पल सेवेंथ है जो एनसीईआरटी बुक का एग्जाम्पल है, वो क्या बोल रहा है, find the pair of equal sets if the given reason. यहाँ पे A B C D E ये हमको Sets दे रखे हैं, अब पता हमको बताना है कि ये इक्वल है कि नहीं। सबसे पहले मैं इनके Sets लिख देती हूँ। ए सेट कितना है, जीरो, यानी ये इसमें एक ही एलिमेंट है, वो क्या है, जीरो, ठीक है। बी सेट मैंने क्या लिखा है, x such that x should be greater than fifteen and x should be less than five. ऐसे कैसे हो सकता है, ग्रेटर देन फिफ्टीन यानी फिफ्टीन से अबव और लेस देन फाइव यानी थ्री फोर तो ये दोनों तो कोई सेट मिलते ही नहीं है, वो ग्रेटर देन फिफ्टीन भी होना चाहिए और लेस देन फाइव भी होना चाहिए, तो ये एक नल सेट है, फाइव सेट है, तो ये मैंने लिख दिया वॉइड सेट। ठीक है, नेक्स्ट सेट हम पढ़ते हैं x such that x minus five is zero, तो x minus five equals to zero यानी x is equals to five, तो ये हमारा सी सेट बन गया x is equals to five, एक एलिमेंट आ गया। डी सेट देखते हैं हम लोग, डी सेट क्या बोल रखा है उसने, x square is equals to x such that x square equal to twenty five, यानी इसके फाइव प्लस फाइव और माइनस फाइव दो फैक्टर्स निकलेंगे, तो इसके प्लस फाइव और माइनस फाइव हम, हमने दो एलिमेंट्स लिख दिए। Next is x such that x is an integral positive root of the equation x square minus two x minus fifteen equals to zero. ठीक है, तो हमको ये इक्वेशन दे दी है, इस इक्वेशन को मैं पहले सॉल्व करूंगी और एक्स की वैल्यू निकालूंगी। तो मैंने यहाँ सॉल्व कर रखी है x square minus two x minus fifteen equals to zero, तो फाइव एक्स और थ्री एक्स मैंने लेकर इसको इसके रूट्स निकाल दिए मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करके, और इसके रूट्स आ रहे हैं फाइव और माइनस थ्री। इसने क्या बोला था, पॉजिटिव रूट्स लेने हैं सारे, तो माइनस थ्री जो है वो तो सेलेक्ट होगा ही नहीं, तो पॉजिटिव रूट क्या होंगे, प्लस फाइव, तो ये मेरा पॉजिटिव रूट मैंने ई का सेट बना दिया। अब देखो आप चेक कर सकते हो कौन से सेट इक्वल है। ए सेट से लेकर चलते हैं, ए क्या बी के इक्वल है, नहीं, क्या, क्योंकि जीरो एलिमेंट है ही नहीं बी में। सी में है क्या जीरो, नहीं है। डी में है क्या जीरो, नहीं है। ई में है क्या, नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप A B C D E किसी के भी इक्वल नहीं है। नेक्स्ट हम लोग लेके चलते हैं बी। बी में ये तो चेक कर ही लिया अपन ने, बी क्या सी के है, फाइव फाइव किसी में है क्या, किसी में भी आप सी डी ई किसी में भी आप चेक कर लो, फाइव एलिमेंट किसी में भी नहीं है, तो बी भी कोई भी नल एलिमेंट या एम्प्टी सेट नहीं है। ठीक है, तो बी भी किसी के भी इक्वल नहीं है। सी देखते हैं, अगर सी फाइव है, यहाँ पर फाइव तो है लेकिन माइनस फाइव भी है, लेकिन डी और सी इक्वल नहीं है क्योंकि इसमें माइनस फाइव नहीं है। यहाँ पर फाइव है तो ठीक है, सी और ई ये दो मेरे सेट तो आ गए इक्वल, क्योंकि यहाँ पर भी फाइव है और यहाँ पर भी फाइव है, तो इसमें भी एक ही एलिमेंट है और इसमें भी एक ही एलिमेंट है। डी माइनस फाइव और फाइव किसी के भी इक्वल नहीं होता है क्योंकि फाइव तो है इन दोनों में लेकिन माइनस फाइव नहीं है, तो डी भी किसी, तो सिर्फ दो ही ऐसे सेट है यानी सी और ई एक ही ऐसा पेयर मिला जो कि इक्वल है। तो आपको ऐसे सारे पहले सेट्स बनाने होंगे और सेट्स बनाने के बाद आप चेक करो कि कौन सा किसके इक्वल है। जब इक्वल नहीं है तो आप ऐसे लिखोगे B is not equal to C, B is not equal to D, B is not equal to E, और जहां इक्वल है वहां लिखोगे B is equals to E. हर एक सेट को एक एक दूसरे सेट से आपको बताना पड़ेगा कि ये इक्वल है कि नहीं है। एक, एक पहले ए को लेके चलिए, फिर बी को, फिर सी को, फिर डी को, फिर ई को। ठीक है, तो ऐसे आप कंपेयर करके चलते हैं तो आपके सारे आपको पता चल जाएंगे कौन से इक्वल हैं कौन से नहीं है। सारे एलिमेंट्स होने चाहिए दूसरे सेट में, कोई एक एलिमेंट भी नहीं है तो वो सेट फिर इक्वल नहीं होगा। ठीक है, अब हम लेकर चलते हैं एग्जाम्पल एट। इससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरे नोट्स का पीडीएफ का लिंक है जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे रखा है, तो प्लीज़ आप मेरे नोट्स वहां से ले सकते हैं और कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। अब एग्जाम्पल एट हम लोग लेके चलते हैं। एग्जाम्पल एट बोल रहा है एक एक्स हमारा सेट है जो कि लेटर्स है एलॉय का, A L L O Y. ठीक है, ये सेट है एलॉय का, तो मैंने इसका सेट बना दिया। ए आ रहा है, एल दो बार रिपीट हो रहा है तो मैं एक ही बार लिखूंगी, ओ और वाई, ये मैंने ऐसे लिख दिया ए एल ओ वाई।
अब बी एक और सेट है जो कि है letters in the word loyal ठीक है लॉयल वर्ड्स में जो भी लेटर्स हैं वो उसका सेट है। अब लॉयल में वर्ड्स हैं एल ओ वाई ए और एल वापस रिपीट हो रहा है तो मैंने एक ही बार एल लिखा है तो ये आ गए मेरे बी सेट ये आ गया मेरा ए सेट और ये आ गया मेरा बी सेट अब मैं चेक करूँगी क्या ये दोनों मेरे इक्वल हैं कि नहीं है। यही इस क्वेश्चन में पूछा है कि आपको चेक करना है कि ये दोनों जो सेट हैं वो इक्वल हैं कि नहीं। तो आप देखिए ए है ए है एल है एल है ओ है वाई है। चारों एलिमेंट इस चारों एलिमेंट के इक्वल हैं। तो इसका मतलब मेरा एक्स सेट जो है वो बी सेट के इक्वल है, क्योंकि दोनों में एलिमेंट सेम है, लेकिन ऑर्डर अलग अलग है तो वो कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। अब सेकेंड एग्ज़ाम्पल इसका लेके चलते हैं। सेकेंड पार्ट क्या है? A such that N A element A set क्या दे रखा है? N such that n belongs to Z सारे इंटीजर्स को बिलोंग करता है, यानी n square is is should be less than and equals to four यानी वन का स्क्वायर इज़ वन टू का स्क्वायर इज़ फोर तो यहाँ तक ही ले सकते हो आप। लेकिन माइनस वन का स्क्वायर भी वन होता है और माइनस टू का स्क्वायर भी फोर होता है तो हमारे एलिमेंट्स आ गए minus two minus one zero one और टू। हाँ ज़ीरो भी इसके बीच में एक एलिमेंट होता है जिसका अपन स्क्वायरिंग निकाल के ज़ीरो लिख सकते हैं। तो ये हमारे सारे एलिमेंट्स ए आ गए। अब बी जो मैंने एक और सेट बनाया उसमें बोल रखा है x such that x belongs to R, यानी रियल नंबर्स होने चाहिए। X square minus three x plus two equals to zero, ठीक है। तो इस इक्वेशन को अपन सॉल्व करेंगे। X square minus three x plus two को मैंने सॉल्व किया मिडिल टर्म स्प्लिट से, तो मेरी एक्स की वैल्यू आई टू और एक्स की वैल्यू आई वन। तो एक्स की वैल्यू वन और टू मैंने यहाँ लिख दिया बी सेट में, ठीक है, वन और टू। अब आप चेक करो, इसमें वन है टू है, लेकिन दूसरे तीन एलिमेंट्स जो हैं वो बी में नहीं है, तो इसका मतलब ए और बी दोनों इक्वल नहीं है, यानी A does not belongs to B, ठीक है। तो इस टाइप से आपको सेट बना के देखने पड़ेंगे। आपको अगर ये सेट बिल्डर फॉर्म में दे रहा है तो पहले उसको रोस्टर फॉर्म में सारे एलिमेंट्स बनाओ और फिर चेक करो कि वो इक्वल है कि नहीं, ठीक है। बहुत ईजी एक्सरसाइज थी। अब इसकी जो एक्सरसाइज है वन पॉइंट टू वो आप सॉल्व करिए और ईजी है, सॉल्व हो जाएगी। कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए and please like and subscribe my channel. Thank you.